अगर लाइफ में एक दो बार फेलियर्स आते हैं ना, इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं कर सकते। रीडिंग क्या है यार, एक इंग्लिश का पैसेज है जिसको आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। So guys welcome back with new video. आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो स्टूडेंट अपना रीडिंग का स्कोर इंप्रूव करना चाहते हैं उनके लिए। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो कल के राइटिंग टॉपिक से एग्ज़ाम में 11 जून में वो बिल्कुल अकॉर्डिंग टू Prediction रहे। दोनों के दोनों टास्क वीडियो में से थे, आप चेक कर सकते हैं। 11 जून Prediction वाली वीडियो Writing Task 2 6 और 50 नंबर था जो टास्क। अब बात करते हैं रीडिंग के ऊपर। आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको दो बैंड स्कोर मेंशन हो रहे होंगे। जो अच्छा है that is your dream and जो बुरा है that is unexpected. जब हम एग्जाम देने गए एंड जो हमारा अनएक्सपेक्टेड वो रिजल्ट आ जाए, अगर आपके साथ भी ऐसा ही होता है तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। एंड रीज़न मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगा, so please watch this video till the end. Let's start without further any delay. मैं इस चैनल पर रीडिंग के ऊपर बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूँ, बहुत सारी टिप्स एंड Tricks भी दे चुका हूँ, फिर भी स्टूडेंट्स की क्वेरी बहुत रहती है। कुछ ऐसे केस भी देखे हैं जो स्टूडेंट्स होते हैं राइटिंग स्पीकिंग में सात सात बैंड, बट रीडिंग पाँच और साढ़े पाँच बैंड। कमी है जो वो रहती है रीडिंग में या फिर ज़्यादातर राइटिंग में, जो आजकल का ट्रेंड है। देखो रीडिंग है जो एक ऐसा मॉड्यूल है जिसमें मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स को लगता है बहुत ज़्यादा टफ है। जब भी हम कुछ करने के लिए जाएं तो देखते हो ना, टाइम देखते हो ना आप कितने टाइम तक कंप्लीट होगी ये चीज़। तो बस ठीक जब भी आपने रीडिंग को इम्प्रूव करने के लिए देखना है, अपना एक टारगेट बना लेना है, इस टाइम तक मैंने रीडिंग अपनी इम्प्रूव करनी है, इतने दिनों तक मैंने इम्प्रूव करनी है। सो मिनिमम देखो आपको 20 डेज तो चाहिए ही चाहिए एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए। मैं बताता हूं आपको, देखो फॉर इंस्टेंस आप किसी भी फील्ड में चले जाओ, चाहे वो जॉब हो, चाहे आप स्कूल में थे, आपको कोई सब्जेक्ट ऐसा था जो डिफिकल्ट लगता ही था, एंड सब चीज का एक सोल्यूशन भी होता है। अब आपने पता क्या करना है, देखो सबसे पहले अपनी एक टू do list तैयार करो। आपको पता है अब मेरी जो लिसनिंग है बहुत ज़्यादा अच्छी है, सो लिसनिंग पर थोड़ा फोकस है जो कम कर दो, और सारे टेस्ट, बहुत सारे टेस्ट आपको एक दिन में सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। वहीं रीडिंग के लिए आपने थोड़ा टाइम इंक्रीज कर देना है। आपको कम से कम 2 घंटे देने हैं रीडिंग को, रीडिंग के लिए। 1 घंटा तो आपने पैसेज सॉल्व करने हैं, बाकी जो बचा 1 घंटा है उसमें आपने कुछ एक्स्ट्रा ट्राई करना है, कुछ रीड करना है, कुछ न्यू सीखना है। आपको इतनी इंग्लिश तो आती है ना कि आप एक क्यू कार्ड बना सकते हो, आप सुन भी सकते हो, आप लिख भी सकते हो, बट रीडिंग की स्किल है जो, रीडिंग की स्किल्स भी आपके पास हैं। और ऐसा भी नहीं है कि आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आता जो पैसेज में लिखा है, समझ भी आपको आता है, अंडरस्टैंडिंग बनाने में थोड़ा टाइम जरूर लगता है। मतलब देखो आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है उसको आप समझ रहे हो, बट जब आप उस इंफॉर्मेशन को क्वेश्चन के हिसाब से क्वेश्चन के हिसाब से जब उसको कंपेयर कर रहे हो तो उसमें आपको डाउट रहता है, तभी आप कंफ्यूज होते हो। देखो कुछ क्वेश्चन तो आपके ऐसे ही गलत हो जाते हैं, लोकेशन मिल गई, समझ भी आ गया, एंड जो आंसर सेलेक्ट किया वो आपने गलत सेलेक्ट कर लिया। लोकेशन सही है, अंडरस्टैंडिंग हो गई, बट जब आंसर को सिलेक्ट करना है तो उस टाइम भी आपने एक अच्छे से फोकस के साथ समझना है, तुक्का नहीं लगाना, चलो ये लग रहा है तो यही लगा देता हूँ। आपका गलत क्यों होता है? आपको लोकेशन अच्छे से मिली नहीं, कुछ कीवर्ड्स को देखकर आप गेस कर देते हो, इसी वजह से आपका रॉन्ग हो जाता है। जब आप कुछ अचीव नहीं कर पाते तो उसमें सिर्फ दो चीजें रह जाती हैं, या तो आप हार्ड वर्क करोगे या फिर आप एक्सक्यूज बना दोगे, यार मेरा तो लक ही अच्छा नहीं था, मेरा तो लक ही साथ नहीं देता। अगर लाइफ में एक दो बार फेलियर्स आते हैं ना, इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं कर सकते। रीडिंग क्या है यार, एक इंग्लिश का पैसेज है जिसको आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। आप जब भी प्रैक्टिस करते हो कभी इस चीज में नहीं पढ़ना आपने, वो तो इस बुक से पढ़ रहा है, मैं इस बुक से पढ़ रहा हूँ, फिर आपके अपने ऊपर खुद ही डाउट बनने लगते हैं, क्या मैं सही बुक से पढ़ रहा हूँ। रीडिंग के जो एक्चुअली में आपको इम्प्रूवमेंट चाहिए ना, अगर आप सिर्फ ये दो तीन चीज़ें कर लो, उसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। देखो एक तो आप जो पैसे सॉल्व करते हो वो करो, उसके बाद में एक घंटा एक्स्ट्रा आपने रीडिंग के लिए देना है, उसमें कुछ एक्स्ट्रा वर्क करना है, रीडिंग को अंडरस्टैंड करना है। उसके बाद जो अंडरस्टैंडिंग कर ली, जो आपकी मिस्टेक है थोड़ा टाइम उसके लिए निकालो, उसको ठीक करो। रीडिंग में अपना एक इंटरेस्ट बनाओ, अपनी हैबिट बनाओ। आप एग्जाम को ओनली अपनी प्रैक्टिस बेस पर ही क्रैक कर सकते हो। सो ज़्यादा से ज़्यादा जो मैंने बातें कही इन पर फोकस करो, और अपनी रीडिंग को अगर आप इंप्रूव करना चाहते हो तो इन टिप्स को अप्लाई कर लो, आपकी रीडिंग है जो इंप्रूव हो जाएगी।